हेलो बच्चा पार्टी, स्वागत है आपका फिर से एक नए लेक्चर में। और आज के लेक्चर में हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 22 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 29 तक के सारे क्वेश्चंस, ठीक है। आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के जो क्वेश्चंस हैं वो आपके लिए बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और ये क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जाम में 5 नंबर से 8 नंबर में भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आज आप बिल्कुल भी क्लास को स्किप ना करें, पूरा video देखें। और अगर आप इस क्लास का बेसिक समझना चाहते हैं, मतलब ये एक्सरसाइज जो आपकी है 6.5 चल रही है, आप लोगों को पता ही है, और ये Maxima और minima पर आधारित है। लेकिन Maxima और minima क्या होता है, कैसे इसके क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं, इन सबका बेसिक मैंने पिछले वाले videos में कवर किया है। अगर आप में से वो videos देखना चाहते हैं, अगर किसी ने नहीं देखा है तो आप जाइएगा डिस्क्रिप्शन में, आपके पास एक लिंक है application of derivative playlist link, उसमें सारे videos मिल जाएंगे। 6.1, 6.2, 6.3 सारे videos मिल जाएंगे, वहां पर आप सारे videos देख सकते हैं या फिर इनसे पहले वाले Maxima और minima का बेसिक भी देख सकते हैं, ठीक है। आज हम लोग शुरू करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 22 से। बेसिक आप लोग क्लियर करके आए होंगे। एक बात याद रखना, आज की क्लास हो सकता है थोड़ी सी लंबी क्लास होगी क्योंकि क्वेश्चंस बहुत बड़े बड़े हैं, थोड़ा टाइम टेकिंग है, तो हम लोग करेंगे, आराम से करेंगे, सारे क्वेश्चंस को समझेंगे, क्लास थोड़ी लंबी हो जाएगी, नो प्रॉब्लम, ओके। चलो शुरू करते हैं। एक्सरसाइज भैया हम लोग कौन सी पढ़ रहे हैं, तो याद रखिएगा एक्सरसाइज जो हम लोग देखने वाले हैं वो है Exercise 6.5 चल रही है हम लोगों की, ठीक है। और इसमें हम लोग आज क्वेश्चन नंबर 22 से शुरू करने वाले हैं। दिया है एक 28 सेंटीमीटर लंबे, देखो बुक आपके सामने होनी चाहिए, ठीक है, बुक और कॉपी और एक पेन आपके पास होना चाहिए। आप क्वेश्चन को खुद सॉल्व करें, ये मेरा हमेशा से सलाह रहती है आप लोगों के लिए, ठीक है। एक 28 सेंटीमीटर लंबे तार को दो टुकड़ों में विभक्त किया जाना है, ठीक है। एक टुकड़े से वर्ग तथा दूसरे से वृत्त बनाया जाना है। दोनों टुकड़ों की लंबाइयां कितनी होनी चाहिए जिससे वर्ग एवं वृत्त का सम्मिलित क्षेत्रफल न्यूनतम हो। देखो न्यूनतम क्या हो, न्यूनतम या अधिकतम जो होता है उसका हमें अवकलन करना होता है। ये कॉन्सेप्ट मैंने पिछले वाले videos में समझाया भी था कि जिसका भी न्यूनतम या अधिकतम करना होगा उसी का आपको अवकलन करना होगा, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पर बताया गया 28 सेंटीमीटर लंबा तार है, तो तार की जो कुल लंबाई है भैया, तार की कुल लंबाई, ठीक है, तार की जो कुल लंबाई है वो है भैया 28 सेंटीमीटर। इसके दो टुकड़े करने हैं और दो, एक से वृत्त बनाना है और दूसरे से वर्ग बनाना है, ठीक है। तो हम मान लेते हैं पहले टुकड़े की दो टुकड़े हैं, ठीक है, तो माना माना दोनों टुकड़ों की लंबाइयां भैया एक की हम x, दूसरे की क्या मानेंगे फिर 28 माइनस एक्स, कंफर्म है ना। एक की अगर हमने बता दी तो दूसरे की लंबाई हम निकाल सकते हैं, 28 से पहले वाले को घटा दें तो दूसरे टुकड़े की लंबाई आ जाएगी, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, एक से हमें क्या बनाना है वृत्त और एक से वर्ग। देखो पहले वाले से हमें बनाना है वर्ग, दूसरे वाले से वृत्त बनाना है। पहले वाले से वर्ग और दूसरे वाले से वृत्त, या चाहे जिससे आप वर्ग बना लो वृत्त बना लो। हम क्या करते हैं, x जो है x मीटर लंबाई वाले से हम वृत्त बनाएंगे और इससे हम वर्ग बनाएंगे। बात क्लियर है। तो अब जरा वृत्त जब बनाओगे ध्यान से देखिए, एक ये मान लिया ये 28 मीटर का टुकड़ा था, ठीक है, ए बी, इसको आपने दो भागों में बांट दिया है, एक की लंबाई है x और एक की लंबाई है 28 माइनस एक्स, ठीक है, ये है। अब इस वाले से आप वृत्त बनाना चाहते हो, जब आप इस वाले तार से वृत्त बनाओगे, इसको इस तरह से मोड़ोगे तो वृत्त जब ये बनेगा तो ये जो वृत्त की परिधि होगी वो इस तार की लंबाई के बराबर होगी। तो हम कह सकते हैं वृत्त की परिधि, देखो वृत्त की परिधि, ठीक है, वृत्त की परिधि जिसे हम टू पाई आर कहते हैं, ये किसके बराबर होगी, इस तार की लंबाई के बराबर। x है अगर इसकी लंबाई तो इसको x कह लेते हैं। यहां से आप r का वैल्यू निकाल सकते हो, r बराबर में x अपान टू पाई। अब वृत्त का क्षेत्रफल अगर आप निकालना चाहें तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर मतलब x square upon four pi square, एक पाई से एक पाई खत्म होगा, x square upon four pi, okay. तो ये वृत्त का क्षेत्रफल आ गया। अगेन इस वाले टुकड़े से आप क्या बनाना चाहते हैं, वर्ग। वर्ग मतलब किस टाइप का होता है ये, ठीक है। तो वर्ग जो है जिसकी लंबाई चौड़ाई बराबर होती है, मतलब उसकी एक भुजा होती है। तो मान लिया वर्ग की भुजा ए है तो ए ये, ए ये, ए ये और ए ए, ये फोर ए हो जाएगी। तो वर्ग का परिमाप क्या होगा, वर्ग का परिमाप, देखो समझना ध्यान से, ठीक है। वर्ग का परिमाप जो होगा आपका वो होगा फोर इंटू ए, और ये फोर इंटू ए ये टोटल लंबाई हो जाएगी जो हो जाएगी इस तार की लंबाई, इसी से तुमने इस वर्ग को बनाया है। तो इस तार की लंबाई क्या है, 28 माइनस एक्स। यहां से आप ए निकाल लीजिए तो 28 माइनस एक्स बटे में 4, ओके। इतना हो गया है, आपके पास भुजा आ गई है वर्ग की, तो वर्ग की भुजा आ गई तो वर्ग का भैया क्षेत्रफल जरा निकालो। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा, तो भुजा स्क्वायर होता है ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब 28 माइनस एक्स का स्क्वायर और 4 का स्क्वायर 16, ठीक है। तो ये देखो वृत्त का क्षेत्रफल कहां पर है, ये वाला है, ये है वृत्त का क्षेत्रफल और ये है वर्ग का क्षेत्रफल। इसने बताया है वृत्त और वर्ग दोनों के सम्मिलित क्षेत्रफल जो है, कहां गया भाई, हाँ सम्मिलित वर्ग एवं वृत्त का सम्मिलित क्षेत्रफल न्यूनतम होना चाहिए। तो सम्मिलित क्षेत्रफल निकालते हैं, वृत्त और वर्ग का सम्मिलित क्षेत्रफल, ठीक है। तो सम्मिलित क्षेत्रफल ए से अगर लिखें तो ए बराबर क्या हो जाएगा, वृत्त का क्षेत्रफल प्लस वर्ग का क्षेत्रफल। वृत्त का क्षेत्रफल क्या है, एक्स स्क्वायर अपान में फोर पाई, और वर्ग का क्षेत्रफल आपके पास क्या है, 28 माइनस एक्स का होल स्क्वायर अपान सोलह, ठीक है। इसका आप अवकलन करेंगे क्योंकि इसी को आप न्यूनतम और अधिकतम करना चाहते हैं, तो इसका अवकलन करिए। D A upon D x आप अगर करेंगे तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा, अपान में फोर पाई तो रहेगा ही। यहाँ पर ध्यान से देखेंगे एक्स स्क्वायर का टू एक्स, एक्स मतलब 28 माइनस एक्स की पावर वन, और जब जिसको एक्स मानते हैं उसका दोबारा 28 का जीरो, एक्स का दोबारा होगा माइनस का वन, ठीक है, और बटे में तो 16 रहेगा ही रहेगा। आप ध्यान से देखिए D A by D x जो आपका निकला है वो क्या निकला है भैया, तो आपको दिख रहा है टू एक्स अपान में फोर पाई, या फिर इसको आप कैंसिल भी कर सकते हो, एक्स अपान टू पाई कह सकते हो, ठीक है। और ये माइनस का हो जाएगा, दो से सोलह को काटोगे आठ, तो अट्ठाईस माइनस एक्स बटे में आठ, कंफर्म इतना हो गया। अब D A by D x को आप क्या कर सकते हो, D A by D x को आप जीरो के इक्वल रखेंगे तो x अपान टू पाई उच्चिष्ठ या निम्न, उच्चतम या निम्नतम के लिए हमेशा यही लो हम लोग करते हैं। देखो जगह कम है, थोड़ा शॉर्ट में करने का प्रयास करेंगे। माइनस में 28 माइनस एक्स, ये 28 अभी या 20 ना मान लेना, 28 माइनस एक्स बटे में 8 है बराबर में जीरो, इसको उधर ले जाएंगे तो x अपान में टू पाई इक्वल टू ये क्या बन जाएगा, 28 माइनस एक्स बटे में 8, दो से काटेंगे 8 4, 4 का मल्टीप्लाई चार एक्स बराबर में पाई के गुणा 28 pi minus pi x, okay. Pi x को एक तरफ कर लो, एक्स वाले एक तरफ, फोर एक्स प्लस में पाई एक्स आएगा बराबर में 28 पाई बचेगा। यहाँ से एक्स कॉमन लेकर के हम निकाल सकते हैं 28 पाई बटे में फोर प्लस पाई, ठीक है। तो ये x का वैल्यू निकल के आया। अब इस x के वैल्यू के लिए ये उच्चिष्ट है या निम्निष्ठ है ये तो हमको नहीं पता है। अगर आप चेक करना चाहते हैं, देखो ये, ये तो क्लियर है कि आपका यही, मेरे ख्याल से तो मेरे ख्याल से यही आंसर होना चाहिए, बट अगर आप चेक करना चाहते हैं तो फिर भी आप चेक कर सकते हैं। हाउ, आपको क्या करना होगा, D square A upon D x square आप रख, इसका करिए, निकालिए, तो निकाल देते हैं। देखिए एक्स का वैल्यू ये हमारा आ चुका है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर हम क्या करेंगे, D square A upon D x square, double derivative test आपको मैंने बताया ही है पिछली क्लासेस में। वन अपान टू पाई होगा, माइनस में यहाँ पर क्या बचेगा, 28 का तो जीरो हो जाएगा, माइनस का वन बचेगा, माइनस माइनस प्लस का वन अपान में आठ हो जाएगा, ठीक है। ये माइनस है और 28 का जीरो माइनस का माइनस का वन एक्स का हो जाएगा वन अवकलन, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस वन पान। देखिए ये पॉजिटिव आया है, पॉजिटिव आया है इसका मतलब है ये न्यूनतम है। पॉजिटिव होता है जब डबल डेरिवेटिव जो होता है वो पॉजिटिव होता है तो क्या होता है, न्यूनतम होता है। इसका मतलब है x का जो वैल्यू है ये न्यूनतम मान के लिए सही है। तो x बराबर में आपका क्या आ गया, पहले टुकड़े की लंबाई आ गई है भैया 28 पाई अपान फोर प्लस पाई या पाई प्लस फोर। दूसरे टुकड़े की लंबाई अगर आप निकालना चाहते हैं तो कैसे निकालोगे, 28 माइनस एक्स, एक्स की जगह पर आप यही रख दोगे 28 पाई बटे में फोर प्लस पाई गुणा कर देंगे 28 और 4 की गुणा, तो ये कितनी हो जाएगी यार, तीन चौको बारह, एक सौ बारह मेरे ख्याल से तो सही है, और प्लस में 28 पाई माइनस में 28 पाई अपान में फोर प्लस पाई, 28 पाई से 28 पाई कैंसिल, ये आएगा एक सौ बारह बटे चार प्लस पाई, ठीक है। तो एक आंसर ये आया पहले टुकड़े की लंबाई और दूसरे टुकड़े, दोनों टुकड़ों की लंबाइयाँ ये आपकी आ गई हैं। मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे इस क्वेश्चन को भी। क्वेश्चन नंबर 22 है, मैं इसका जरा आंसर भी साथ में चेक करता चलता हूँ। एक सौ बारह बटे पाई प्लस चार सेंटीमीटर और अट्ठाईस पाई बटे चार एक पाई प्लस चार सेंटीमीटर, बिल्कुल सही हम लोगों के आंसर आए हैं। और ये आंसर, ये आप क्वेश्चन नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। हम ये आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। देखो बड़े बड़े क्वेश्चन हैं, थोड़ा सा समय तो इसमें ज़्यादा लगेगा ही, मैंने बताया क्लास लंबी हो सकती है, लेकिन आज हम लोग यार एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे इसको, ठीक है। चलो देखते हैं, आप लोग थोड़ा अगर बेसिक से पढ़ करके आए हो, शुरुआत से पढ़ करके आए हो हमसे, तो आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा। लेकिन हाँ, अगर पहली बार ये वीडियो हमारा देख रहे हो तो भैया एक काम करो, चैनल को कर लो सब्सक्राइब, और नीचे है Application of derivative playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से आप शुरुआत से जरा देख लीजिएगा videos, आपको क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। सारे फंडे जब हम क्लियर करेंगे तभी आपको समझ में आने वाला है, और मैं कर चुका हूं, बस आपको पढ़ना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 की अब हम बात करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 23, क्वेश्चन नंबर 23 क्या कहता है, सिद्ध कीजिए कि आर त्रिज्या के गोले के अंतर्गत विशालतम शंकु का आयतन गोले के आयतन का आठ बटे सत्ताईस है। आर त्रिज्या का कोई गोला है, मतलब इसने ये बोला है कि कोई आर त्रिज्या का गोला है, यहां से एक ये आर त्रिज्या का कोई गोला है, और इस गोले के भीतर अगर हम कोई विशालतम सबसे बड़ा शंकु लें तो इस शंकु का जो आयतन होगा वो गोले के आयतन का कितना होगा, आठ बटे सत्ताईस गुना। मतलब शंकु का आयतन, शंकु का आयतन बराबर आठ बटे सत्ताईस गुना किसका, गोले का आयतन, गोले का आयतन। ये हमको भैया प्रूव करना है। ये क्या करना है, हमको प्रूव करना है कि शंकु का जो आयतन होगा वो गोले के आयतन का आठ बटे सत्ताईस गुना होगा। अब ये ध्यान से देखो, ये आर मीटर का या आर, ये त्रिज्या, इस गोले की जो त्रिज्या है वो आर है। चलो यहाँ पर हम त्रिज्या नहीं दिखाते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ से आप एक इसका जो सेंटर है, सेंटर से ऐसा यहाँ से मिलाते हुए रेखा खींचोगे, एक ये रेखा खींच लोगे, ठीक है, इस तरह से।
अगर आपको दिक्कत हो रही है, आज मैं रेड पेन नहीं लाया हूं बच्चों, कोई बात नहीं है। तो ये हमारी यहाँ से देखिए ये वाली जो दूरी है इसको हम आर कह सकते हैं, ये हमारी त्रिज्या है, ठीक है। इस एंगल को हम थीटा मान लेते हैं, जरा मान लिया। अब नाम दे दो ए बी, इसको ओ दे दिया, सी और इसको आप डी दे देते हैं, ठीक है, ए बी सी डी, और ये सेंटर हमारा ओ है। अब क्या करो, देखो शंकु का अगर आयतन निकालना है, देखो आयत किसको उच्चतम या न्यूनतम कह रहा है, पहले ये पकड़ो। देखो इसमें बोला गया है गोले के अंतर्गत विशालतम शंकु का आयतन, ठीक है, विशालतम शंकु का आयतन गोले के आयतन का इतना है, तो मतलब शंकु का आयतन विशालतम मतलब उच्चतम या अधिकतम करना है, तो शंकु के आयतन का आपको अवकलन करना है। और दिया क्या है, गोले के आयतन का आठ बटे सत्ताईस गुना है, ये आपको ज्ञात करना है। तो शंकु का आयतन आप निकालो कैसे, शंकु का आयतन का फॉर्मूला क्या होता है आपको पता है, एक बटे तीन pi R square H, R मतलब त्रिज्या और एच मतलब ऊंचाई। तो शंकु की त्रिज्या और शंकु की ऊंचाई पहले आप पता करिए। देखो ये जो त्रिज्या है वो गोले की है, शंकु की नहीं है, आर। आप शंकु की त्रिज्या अगर आप निकालना चाहते हैं तो आपके शंकु की त्रिज्या तो ये होगी, ठीक है, ये शंकु है तो इसकी त्रिज्या तो ये होगी। ये अगर आप निकालना चाहते हैं तो यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं ए ओ डी में। देखो यहाँ पर क्या कर सकते हो, साइन थीटा लगा सकते हो, ठीक है, साइन थीटा इक्वल टू करेंगे तो इस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, ए ओ डी ट्रायंगल में साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण होता है, लंब मतलब ए डी, ए डी ही आपकी त्रिज्या होगी और कर्ण आपका आर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं जो त्रिज्या होगी ए डी, ए डी बराबर में होगी आर साइन थीटा। अगेन अगर शंकु की ऊंचाई निकालना चाहते हो तो पहले आप ओडी की ऊंचाई निकालिए, ओडी क्या हो जाएगा, तो इसी प्रकार आप कॉस थीटा जब लगाओगे तो भैया हो जाएगा ओडी बटे आर, आधार बटे कर्ण, और आधार बटे कर्ण मतलब ओडी बराबर में आर कॉस थीटा, ओके। तो शंकु की त्रिज्या तो भैया ये एडी है, हमें निकल आई है, इसको ही हम आर कह लेंगे, ठीक है, शंकु की त्रिज्या। लेकिन ऊंचाई को आप क्या कहोगे, ओसी, ऊंचाई जो है सी से डी तक, ये ऊंचाई पूरी होगी ना, सी से डी तक, तो ऊंचाई जो होगी सी डी जिसे हम बोलेंगे, इसी को हम एच बोलेंगे। चलो यहाँ पर लिख देते हैं, एच मतलब ऊंचाई, ऊंचाई मतलब सी डी, सी डी को हम लिख सकते हैं ओ डी प्लस ओ सी, भैया ओ डी प्लस ओ सी या फिर ओ सी प्लस ओ डी। अब देखिए ओ सी क्या है, ये यहाँ से यहाँ तक अगर त्रिज्या है तो ये यहाँ से यहाँ तक भी तो त्रिज्या ही है, आर ही तो थी इस गोले की, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं आर और ओ डी हमारा है आर कॉस थीटा, ठीक है। तो भैया त्रिज्या जो आई है शंकु की निकल के आई है ये आर साइन थीटा, ऊंचाई जो है R plus R cos theta. अब आप इसका अवकलन कर सकते हो। सबसे पहले आप आयतन का सूत्र लगाइए, शंकु का आयतन का सूत्र क्या है भैया, तो शंकु का आयतन v बराबर में एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। ओके, तो यहाँ पर हम लिख देंगे एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर, मतलब भैया आर कहाँ है, ये त्रिज्या, यही है आर, आर साइन थीटा, तो आर की जगह पर आर साइन थीटा का स्क्वायर इंटू में एच, एच की जगह पर ये ऊंचाई, यहाँ से आप आर कॉमन भी ले सकते हो यार, ठीक है। तो ये बचेगा वन प्लस कॉस थीटा, ठीक है। तो ये बनेगा एक बटे तीन पाई, ये देखो ये आर स्क्वायर यहाँ से एक आर यहाँ से, तो आर क्यूब कर देते हैं और इंटू में क्या हो जाएगा आपका साइन स्क्वायर थीटा इंटू में वन प्लस कॉस थीटा, ठीक है। ये आपका क्या आया है शंकु का आयतन। अब शंकु के आयतन का हमें अवकलन करना है तो भैया करिए dv by d theta equal to क्या हो जाएगा one by three pi r cube, यहाँ पर देखिए sine square theta plus into one plus cos theta है, तो साइन स्क्वायर थीटा का क्या हो जाएगा टू साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा। ओके, और देखो प्रोडक्ट रूल लगा रहे हैं, फर्स्ट का किया, सेकंड को ऐसे लिखिए one plus cos theta, plus लगाइए, सेकंड का अवकलन करिए, वन का कुछ नहीं, कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा और साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है, इतना हो गया भैया। अब हम क्या करेंगे, इस dv by D x को हम जीरो के इक्वल रखते हैं, आपको पता ही है हम जीरो के इक्वल इसको रखते हैं। तो यहाँ पर अगर आप जीरो के इक्वल इसको रखेंगे तो ये इक्वेशन क्या बनेगा, जरा ध्यान से देखना। चलो यहाँ पे रख लेते हैं, ठीक है, ये चीज़ हमको प्रूव करनी है। तो ये भैया बनेगा एक बटे तीन पाई आर क्यूब इंटू में देखो टू साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा, अंदर जाऊंगा तो टू साइन थीटा इंटू में कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है, और यहाँ पर माइनस का साइन क्यूब थीटा, ठीक है, बराबर में जीरो। तो ये सब जीरो के बटे में करके जाकर के ये जीरो कर देंगे, ठीक है, ये तो ये सब जीरो हो जाएगा, बचेगा आपके पास ये वाला जो पोर्शन है, इसमें से साइन थीटा सब में साइन थीटा आप कॉमन भी ले सकते हो। साइन थीटा जैसे ही कॉमन आएगा तो ये क्या, ये देखो ये वाला पोर्शन है वो जीरो के बटे वो के जीरो हो जाएगा, मैंने बता दिया। साइन थीटा कॉमन लोगे तो टू टू कॉस थीटा बचेगा, प्लस में टू कॉस स्क्वायर थीटा बचेगा, माइनस में साइन स्क्वायर थीटा बचेगा, बराबर में जीरो, इतना हुआ। ओके, साइन थीटा आ, ऐसे रखते हैं जरा, और यहाँ पर हम कर सकते हैं टू कॉस थीटा प्लस में two cos square theta minus में साइन स्क्वायर थीटा को भी one minus cos square theta लिख सकते हैं, तो one minus cos square theta होता है तो माइनस वन अंदर जाएगा तो ये प्लस का कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा बराबर में जीरो। इसको हम लिख सकते हैं साइन थीटा इंटू में कॉस स्क्वायर, ये थ्री कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा प्लस का टू कॉस थीटा हो जाएगा माइनस का वन बराबर में जीरो। अब देखिए आप इसका गुणनखंड कर लीजिए, ठीक है, तो ये बनेगा साइन थीटा इंटू में देखो थ्री cos square theta. इसका जैसा ही आप गुणनखंड करोगे तो क्या करोगे, प्लस का थ्री कॉस थीटा माइनस का कॉस थीटा माइनस का वन, ठीक है, बराबर में जीरो। तो कॉस थीटा इंटू में ये आएगा भैया कॉस थीटा प्लस वन, ठीक है, और एक आएगा three cos theta minus one बराबर में जीरो। आप गुणनखंड कर सकते हो। और बाहर भैया साइन थीटा है यार, ये साइन थीटा। अब तीनों के इक्वल जीरो रखेंगे, sine theta equal to zero रखेंगे तो थीटा इक्वल टू जीरो आएगा, cos theta equal to one रखेंगे तो cos theta equal to minus one, तो थीटा इक्वल टू एक सौ अस्सी अंश आ जाएगा, ठीक है। और अगर मैं three cos theta equal to minus one कर दूं, three cos theta equal to minus one कर दूं, तो यहाँ से जो आपका थीटा निकलेगा वो थीटा निकलेगा कॉस इनवर्स वन बाई थ्री, या फिर हम कॉस थीटा का ही वैल्यू रख देते हैं, हमें ज़रूरत भी होगी शायद कॉस थीटा की, ठीक है। तो कॉस थीटा यहाँ से जो निकलेगा वो वन बाई थ्री निकलेगा, ठीक है। अब जरा समझना यहाँ पे भैया, जीरो एंगल हो सकता है क्या? अगर जीरो एंगल हो जाएगा तो शंकु बनेगा ही नहीं, मतलब ये वाला तो काम का है नहीं। 180 एंगल हो जाएगा क्या? ये अगर एंगल 180 हो गया तो 180 मतलब सीधी लाइन होती है, अगर ये वाली लाइन सीधी हो गई तो वहां से भी शंकु बनने से रहा। इसका मतलब है ये वाला भी नेग्लिजिबल है, इसको भी हमें ध्यान नहीं देना। हमें केवल बचा है cos theta equal to one by three, cos theta equal to one by three ये बचा है, तो यहाँ से जरा साइन थीटा आप निकाल सकते हैं क्या? साइन थीटा बराबर में क्या होता है, रूट के अंदर one minus cos square theta होता है भैया। साइन थीटा बराबर में क्या आ जाएगा, one minus cos square theta, मतलब एक का स्क्वायर एक और नौ, ठीक है। तो साइन थीटा इक्वल टू आपका निकलेगा नौ में से दो रूट दो बटे तीन, मेरे ख्याल से सही है ये, ठीक है। साइन थीटा और कॉस थीटा आपके सामने आ चुके हैं। अब आप क्या कर सकते हो भैया, अब आप क्या कर सकते हो, यहाँ से आर और एच का वैल्यू आप निकाल सकते हो, ठीक है। आर और एच का वैल्यू आप निकाल सकते हो, या फिर हम यहाँ पर रख देते हैं। ये है हमारा शंकु का आयतन, हमें शंकु का आयतन ही प्रूव करना है। यहाँ पर लिखिए शंकु का आयतन, ठीक है, शंकु का आयतन V बराबर में क्या था, एक बटे तीन पाई आर क्यूब, ठीक है, इनटू में यहाँ पे ध्यान से देखिए sine square theta, sine theta का मतलब है ये, और साइन स्क्वायर थीटा जब होगा तो इसका स्क्वायर कर दोगे तो आठ बटे नौ हो जाएगा भैया, ठीक है, साइन स्क्वायर थीटा इनटू में one plus cos theta, cos theta मतलब है वन बाई थ्री, ठीक है, तो ये हो जाएगा एक बटे तीन पाई आर क्यूब इंटू में आठ बटे नौ और इंटू में तीन एक कम तीन एक चार बटे तीन, ठीक है। कुछ कटेगा, कुछ कटे तो काट दीजिए, ना कटे तो छोड़ दीजिए। क्या आ जाएगा भैया, कच्छो कटेगा क्या? नहीं कटेगा, कोई बात नहीं है। देखो आठ बटे सत्ताईस आप अलग कर लो, आठ बटे सत्ताईस को आप अलग कर लो, जो भी बचा है उसको अलग कर दो। आठ ये और नौ तीन सत्ताईस है, चार बटे तीन बचेगा, ये चार बटे तीन बचेगा, पाई आर क्यूब बचेगा। अब आपने अगर पढ़ा होगा गोले का आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, गोले का आयतन होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं वी ये क्या है, ये वी क्या है, शंकु का आयतन, ठीक है। तो शंकु का आयतन जो है वो आठ बटे सत्ताईस करिए और इंटू ये क्या है, गोले का आयतन, गोले का आयतन, ठीक है। तो ये मेरे ख्याल से आपने प्रूव कर लिया है, शंकु का आयतन बराबर किसके, आठ बटे सत्ताईस इंटू गोले के आयतन के बराबर। और ये बात एकदम से प्रूव हो चुकी है भैया। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और इसको एक बार फिर समझिए। अगर आपको समझ में नहीं आया भैया थोड़ा सा वीडियो बैक करिए, दोबारा देखिए। इस क्लास को जरूर आप दोबारा देख लीजिएगा क्योंकि ये क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इस क्लास से आपका बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन फंसना ही फंसना है, इन प्रकार के क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है, और वो भी आठ नंबर में, ठीक है। आगे चलते हैं भैया, आगे चलते हैं और आगे के क्वेश्चंस हम लोग लगाएंगे। अभी बहुत क्वेश्चन बाकी हैं, अभी तो हम लोगों ने आज की क्लास का दूसरा क्वेश्चन देखा है। देखो बड़े क्वेश्चंस हैं इसलिए समय तो भाई ज़्यादा लगेगा ही, इसमें कोई दो राय नहीं है। आज की क्लास तो बड़ी होने वाली है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आज मैं फिनिश करूं यार, अगर ज़्यादा समय होगा तो देखा जाएगा फिर, ठीक है, दो पार्ट में बांट देंगे, लेकिन मैं चाह रहा हूं यार आज ही मैं इसको समाप्त करूं। क्वेश्चन नंबर 24 की अगर बात करें, सिद्ध कीजिए न्यूनतम पृष्ठ का दिए गए आयतन। देखो पृष्ठ न्यूनतम है तो इसका मतलब पृष्ठ का अवकलन करना है। दिए गए आयतन के लंबवृत्तीय, लंबवृत्तीय शंकु की ऊंचाई आधार की त्रिज्या की रूट दो गुनी होती है। शंकु जो है लंबवृत्तीय शंकु है, ठीक है, लंबवृत्तीय शंकु की जो ऊंचाई होती है वो आधार की त्रिज्या की रूट दो गुनी होती है, मतलब रूट टू आर, ठीक है, ये हमको प्रूव करना है। चलो ठीक है, इसका क्या दिया गया है क्वेश्चन नंबर 24 में ध्यान से देखें, दिया गया है न्यूनतम पृष्ठ और आयतन। न्यूनतम पृष्ठ मतलब पृष्ठ का अवकलन आपको करना है, जिसका भी न्यूनतम और उच्चतम का है उसी का आपको अवकलन करना होगा। आयतन दिया है तो आयतन से हम कोई एक चीज़ निकाल लेते हैं। हमने मान लिया कि ऊंचाई h है, त्रिज्या r है, तो इसका जो आयतन होगा, आयतन v बराबर में एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है। यहाँ से मैं h निकालता हूँ जरा, तो ये हो जाएगा थ्री वी अपान में पाई आर स्क्वायर बराबर में h, ठीक है, मैंने h निकाल लिया है। अब आप क्या करेंगे, शंकु का आयतन का फॉर्मूला लगा, शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल लेते हैं, ठीक है, शंकु का न्यूनतम न्यूनतम पृष्ठ, जिसे हम शंकु का वक्र पृष्ठ कहते हैं भैया, एस से लिखें तो एस बराबर में पाई आर एल होगा। आपको पता है एल बराबर में होता है root R square plus L square, ठीक है, ये आपको तो पता ही होगा। तो यहाँ पर एस बराबर में क्या लिख देंगे, पाई आर और रूट के अंदर R square plus H square, ठीक है, ये होता है। यहाँ पर हम h का वैल्यू रखेंगे, लेकिन एक काम करते हैं यार, हम इसका वर्ग कर देना, क्योंकि रूट आ जाएगा तो थोड़ा सा हम लोगों को दिक्कत हो सकता है। एक काम करते हैं, रूट को ख़त्म करने के लिए दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं। एस स्क्वायर बराबर में पाई स्क्वायर आर स्क्वायर और इंटू में R square plus H square, root हमारा खत्म हो गया, वैल्यू वहाँ से यहाँ पर रख लीजिए आप, ठीक है। तो ये बनेगा आपका एस स्क्वायर बराबर में pi square R square into में R square plus H square की जगह पर लिखेंगे थ्री, तीन तिया नौ, स्क्वायर करके लिखें नौ वी स्क्वायर बटे में पाई स्क्वायर आर की पावर फोर हो जाएगा भैया, ठीक है। हाँ, जरा इसको हम कैलकुलेट करते हैं। एस स्क्वायर को हम पी के इक्वल मान लेते हैं, L square equal to P मान लेते हैं, जहाँ पर बार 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 एस स्क्वायर कहाँ लिखेंगे, तो हम इसको पी डायरेक्टली लिखेंगे। पी बराबर में pi square R square into में हो जाएगा आर, भैया इनका क्रॉस मल्टीप्लाई होगा जब, तो ये पाई स्क्वायर आर की पावर कितनी हो जाएगी छः, और प्लस में नाइन वी स्क्वायर अपान में हो जाएगा पाई स्क्वायर आर की पावर फोर, ठीक है। यहाँ से pi square pi square cancel, R square से आर स्क्वायर खत्म, एक आर स्क्वायर बचेगा भी अभी, तो पी इक्वल टू आपको जो बनेगा वो क्या बचेगा, पाई स्क्वायर आर की पावर छः प्लस नाइन वी स्क्वायर अपान में आर स्क्वायर. चाहो तो इनको अलग अलग बटे कर सकते हो या फिर आप ऐसे ही कर सकते हो, चलो अलग अलग बटे कर ही लेते हैं, ठीक है। तो P बराबर में आर स्क्वायर इसके बटे में करोगे तो ये आ, पाई स्क्वायर आर की पावर फोर बचेगा, और प्लस अगर हम इसके बटे में करेंगे तो नाइन वी स्क्वायर के अपान में आर स्क्वायर बचेगा, ठीक है। अब इसका हम अवकलन करेंगे, d P by d x equal to, देखिए फोर पाई स्क्वायर तो ऐसे रहेगा, ये हो जाएगा फोर आर क्यूब, ठीक है, प्लस नाइन वी स्क्वायर तो ऐसे रहेगा, आर की पावर माइनस टू है तो भैया माइनस टू नीचे आएगी, आर क्यूब हो जाएगा। आप करके देख लेना, वन अपान आर स्क्वायर को ऊपर ले जाना, आर की पावर माइनस टू, अवकलन करोगे माइनस टू, आर की पावर माइनस थ्री हो जाएगा, बटे में आएगा तो यही सेम हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब हम क्या करेंगे, इसको इक्वल टू जीरो रखा जाए ना, d P by d x equal to zero रखेंगे। उच्चतम या निम्नतम के लिए यही हमें करना पड़ता है, तो आप समझ लेना, यहाँ पे मैं लिखता नहीं हूँ हिंदी में क्योंकि बोर्ड ज़रा कम होता है, ठीक है। तो इसको हम क्या कर देंगे, four pi square R cube, ठीक है, और माइनस का ये हो जाएगा नौ दूनी अट्ठारह वी स्क्वायर अपान में आर क्यूब बराबर में जीरो। यहाँ पे हम इसको उधर कर देंगे, ये फोर पाई स्क्वायर आर की पावर क्यूब बराबर में अट्ठारह वी स्क्वायर अपान में आर क्यूब, इनको इधर लाओगे फोर पाई स्क्वायर आर की पावर सिक्स बराबर में अट्ठारह वी स्क्वायर, ठीक है, दो से आप काट दोगे दोनों पक्षों में तो टू पाई स्क्वायर आर की पावर सिक्स बराबर में नाइन वी स्क्वायर। वी का वैल्यू भैया यहाँ से लिखो समीकरण एक से, ठीक है, समीकरण एक से, तो यहाँ से रखिए टू पाई स्क्वायर आर की पावर सिक्स बराबर में नाइन इंटू में वी स्क्वायर मतलब एक बटे नौ पाई का स्क्वायर हो जाएगा, आर की पावर फोर हो जाएगी, एच का स्क्वायर हो जाएगा। आपको ये चीज़ प्रूव करनी है एच और आर में संबंध, ठीक है। तो आप नौ से नौ यहाँ पे काट दोगे, पाई स्क्वायर से पाई स्क्वायर काट दोगे, आर की पावर छः से आर की पावर चार काटोगे, यहाँ पर आर स्क्वायर बचेगा, तो यहाँ बचेगा टू आर स्क्वायर बराबर में एच स्क्वायर। अब दोनों पक्षों को उसको रूट में ले लीजिएगा, तो रूट में टू आर स्क्वायर बराबर में रूट में एच स्क्वायर, तो ये क्या बन जाएगा, मतलब एच एच का इधर भेज देंगे तो एच बराबर में क्या आ जाएगा भैया, एच बराबर में रूट टू तो अंदर रहेगा, आर बाहर आ जाएगा, एच बराबर में रूट टू आर। और यही हम लोगों को प्रूव करना था। अच्छा, हम लोगों ने ये चेक नहीं किया कि ये उच्चतम के लिए है न्यूनतम के लिए, तो आप कर सकते थे यार। यहाँ पे क्या करोगे, जहाँ पर सेकेंड derivative first derivative test हुआ था, यहाँ पर आप दोबारा से आप दोबारा इसका अवकलन कर लें और देख लें, चेक कर लें कि ये पॉजिटिव है या निगेटिव है। अगर इसमें क्या बताया था, उच्चतम के लिए था या ना न्यूनतम के लिए था, तो आप देखेंगे पॉजिटिव आ जाएगा सेकेंड derivative टेस्ट। V का मान जब आप ये वी स्क्वायर का वैल्यू नाइन इतना रखोगे तो आपका आ जाएगा। आप चेक करना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं सेकंड derivative टेस्ट लेके, अदरवाइज हमने यहीं पर छोड़ दिया है, नो प्रॉब्लम, आप नोट कर सकते हो। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इसको नोट करिए जल्दी से क्वेश्चन, क्योंकि बहुत हैं और समय हम लोगों के पास बहुत कम है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं है, हर क्वेश्चन को तो अटेम्प्ट ही करना है अच्छी तरीके से, ध्यान से देखिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की हम बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में क्या दिया है, सिद्ध कीजिए दी हुई तिर्यक ऊंचाई और महत्तम ऊंचाई। देखो दी हुई तिर्यक ऊंचाई, एक शंकु है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई अब की बार दी है, ठीक है, और ऊंचाई और महत्तम आयतन, आयतन महत्तम मतलब आयतन को उच्चतम करना है तो आयतन का ही आपको अवकलन करना है, ठीक है। शंकु का अर्ध शीर्ष कोण जो होता है वो टेन इनवर्स रूट टू होता है। अर्ध शीर्ष कोण मालूम है क्या होता है, शंकु का शीर्ष ये होता है ए बी सी, और ये होता है अर्ध शीर्ष कोण थीटा। इसको आपको थीटा इक्वल टू प्रूव करना है टेन इनवर्स रूट टू, ठीक है, ये आपको प्रूव करना है। और कैसे प्रूव करेंगे वो देखेंगे। हमने मान लिया कि इसकी त्रिज्या आर है, त्रिज्या आर है और ऊंचाई एच है, ये हमने मान लिया। आर एच और एल में संबंध आपको पता ही है, एल स्क्वायर बराबर में होता है H square plus R square, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखिए, आयतन का आपको क्या करना है, आयतन का आपको क्या करना है, तो आयतन का भैया हमें अवकलन करना होगा। आयतन का तो अवकलन करना होगा, चलो ठीक है, लेकिन यहाँ पर एक और काम कर लेते हैं, देखो h यहाँ पर साइन थीटा, थीटा हमने ये मान लिया है, यहाँ से आप देखिए h अगर ये है तो इसकी त्रिज्या, ये त्रिज्या हो गई r, ठीक है, ये त्रिज्या है, और त्रिज्या के पदों में ही ऊंचाई निकाल लीजिए आप, ठीक है। टेन थीटा लगा दें क्या, या साइन थीटा जो भी निकाल लगा लो यार, ठीक है। अब क्या करोगे, ऊंचाई ना मानो फिर भी काम चलेगा आपका, ध्यान से देखो। यहाँ पर हम साइन थीटा लगाएंगे और देखो तिर्यक ऊंचाई आपकी दी है, इधर वाले ट्रायंगल की हम बात करें, उधर वाले कर लें, किसी की बात करें, ठीक है। यहाँ पर क्या करेंगे, साइन थीटा जैसे निकालेंगे, साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण मतलब आर बटे एल, तो यहाँ से हम आर जब निकालेंगे तो r is equal to L sine theta होगा। इसी प्रकार जब हम ऊंचाई निकालेंगे तो कॉस थीटा लगाएंगे, कॉस थीटा जिसे हम एच कह सकते हैं, तो एच अपान एल, यहाँ से एच हमारी जो आ जाएगी वो क्या हो जाएगी, एल कॉस थीटा, ठीक है। ये दोनों चीज़ें आ चुकी हैं। अब हम क्या करेंगे भैया, अवकलन, आप पहले आयतन का फॉर्मूला लगाते हैं, आयतन एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, आयतन पाई बटे तीन लिखिए, आर स्क्वायर, आर स्क्वायर मतलब ये है L square sine square theta into में एच, एच की जगह पर एल कॉस थीटा, ठीक है, इतना लिख दिया। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, v बराबर में पाई बटे तीन, ये बन जाएगा L cube, L cube into में साइन स्क्वायर थीटा इंटू में कॉस थीटा, ठीक है, इतना हो गया भैया। अब यहाँ पर हम अवकलन कर लें, क्या अवकलन कर लें, अवकलन कर लीजिएगा। तो अवकलन जैसे ही आप करेंगे थीटा के सापेक्ष तो ये बनेगा d v by d theta equal to pi by three L cube into में टू साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा, और कॉस थीटा को ऐसे रखेंगे भैया, फर्स्ट का अवकलन किया, सेकंड को ऐसे छोड़ा, प्लस सेकंड का अवकलन कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा लिखेंगे और सेकंड का को ऐसे ही छोड़ देंगे साइन क्यूब थीटा, ठीक है। अब इसको इक्वल टू जीरो भी आप रख लेंगे, ठीक है, इसको इक्वल टू जीरो भी रख लेंगे। So pi L cube by three into में टू साइन थीटा इंटू में कॉस स्क्वायर थीटा माइनस में साइन, यार क्यूब ये कहाँ से आ गया भैया, ये क्यूब कहाँ से आ गया, साइन स्क्वायर थीटा था और अब बन जाएगा साइन क्यूब थीटा, ठीक है, इक्वल टू जीरो। जैसे आप जीरो रखोगे तो ये वाला पोर्शन जीरो के बटे में जाकर के जीरो हो जाएगा। आपको इसका करना है केवल क्या, टू साइन थीटा इंटू में कॉस स्क्वायर थीटा। देखो इसमें यार साइन थीटा कॉमन भी मिल रहा है तो हम साथ ही में ले लेते हैं। साइन थीटा यहाँ से कॉमन लिया, टू कॉस स्क्वायर थीटा बचेगा, साइन स्क्वायर थीटा बचेगा बराबर में जीरो, ठीक है। Sine theta equal to zero रखेंगे तो पहले ऐसे लिख लेते हैं साइन थीटा इंटू में यहाँ पे क्या करोगे भैया, साइन थीटा इक्वल टू आप जीरो रखिएगा तो थीटा इक्वल टू क्या आएगा, जीरो। जीरो हम मान नहीं सकते क्योंकि अगर जीरो हो जाएगा तो शंकु बनेगा नहीं, ये हम लोगों को पता है। तो हम इसको लेकर के चलते हैं two cos square theta minus sine square theta बराबर में जीरो, तो टू कॉस स्क्वायर थीटा बराबर में साइन स्क्वायर थीटा, कॉस बटे में जाएगा तो भैया ये बन जाएगा साइन स्क्वायर थीटा बटे में कॉस स्क्वायर थीटा बराबर में दो बचेगा, तो ये बनेगा टेन स्क्वायर थीटा बराबर में दो, तो टेन थीटा बराबर में रूट टू और थीटा बराबर में टेन इनवर्स रूट टू। यही हम लोगों को प्रूव भी करना था, ये हम लोगों ने प्रूव तो कर दिया है, लेकिन ये उच्चतम के लिए है या निम्नतम के लिए है, अगर आप ये चेक करना चाहते हो तो आप इसका डबल डेरिवेटिव ले लीजिएगा, दोबारा इसका अवकलन करिए, और जैसे ही आप दोबारा इसका अवकलन करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, दोबारा अवकलन करने के बाद में थीटा या टेन थीटा या थीटा की जगह पर रूट टू रख देंगे तो हमारा जो है वो क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आएगा निगेटिव। क्या बताया था इसने, महत्तम आयतन की बात की थी, तो इसका मतलब है थीटा जो डबल डेरिवेटिव आएगा वो निगेटिव आएगा, ठीक है। तो आप निकाल सकते हो, अदरवाइज आप ये लिख देना कि यहाँ पर theta equal to tan theta equal to root two के लिए इस फंक्शन का मान जो है, मतलब v का मान धन से पॉजिटिव से निगेटिव की ओर जाता है, अतः ये उच्चतम बिंदु ही होगा, ठीक है। तो ये आप, आप अपने हिसाब से लिख सकते हो, आपकी मर्जी है। डबल डेरिवेटिव टेस्ट करना है तो वो भी कर सकते हो, चिन्हों वाला आप करना है तो वो भी कर सकते हो। मैंने आपको बता दिया कि आपको कैसे करना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन लेते हैं। देखो समय कम है, और समय जब कम होता है तो भाई क्या करना होता है आप समझते हो। चलो क्वेश्चन नंबर 26 की बात करते हैं। देखिएगा एक मिनट मैं समय भी ज़रा देख लेता हूँ, बहुत लंबी क्लास होती जा रही है भैया, 38 मिनट की क्लास ऑलरेडी हो चुकी है, कोई बात नहीं है। 26 नंबर, ठीक है, ये क्या दिया है, सिद्ध कीजिए कि दिए हुए पृष्ठ और महत्तम आयतन वाले लंबवृत्तीय शंकु का अर्ध शीर्ष कोण साइन इनवर्स एक बटे तीन है। लंबवृत्तीय शंकु, शंकु फिर दिया है भैया, चलो शंकु ही है आपके पास, अर्ध शीर्ष कोण को फिर हमें प्रूव करना है, theta, theta equal to sine inverse one by three, ये आपको प्रूव करना है, साइन इनवर्स वन बाई थ्री ये आपको प्रूव करना है, ठीक है। फिर दिया क्या है, दिए हुए पृष्ठ और महत्तम आयतन, महत्तम आयतन मतलब आयतन का ही आपको अवकलन करना है, लेकिन पृष्ठ दिया है, ठीक है।
तो जब पृष्ठ दिया है तो पृष्ठ के लिए हमारे पास फार्मूला क्या है, से हम एस से लिखेंगे, एस बराबर में होता है पाई आर एल इसका वक्र पृष्ठ और नीचे आधार वाला क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर. यहाँ से आप एल निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, एस माइनस में पाई आर स्क्वायर लाएंगे बराबर में पाई आर एल। यहाँ से एल निकालेंगे तो S minus pi R square और अपान में पाई आर, ठीक है। ये हमने एल निकाल लिया है। अब आप क्या करेंगे, आयतन इसका निकालेंगे। आयतन क्या होता है भैया, शंकु का आयतन। तो शंकु का आयतन जो आपका होता है v बराबर में एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, यही होता है। यहाँ से आप h का वैल्यू देखो, दो वेरिएबल रखेंगे तो आप कर नहीं पाएंगे, तो h को आप L के पदों में आप निकाल लीजिए। हमें पता है L स्क्वायर बराबर में होता है h square plus R square, तो यहाँ पर h स्क्वायर बराबर में हो जाएगा L square minus R square, ठीक है। तो आप पहले तो इसका स्क्वायर कर लीजिए दोनों पक्षों का, तो ज़्यादा सही रहेगा, नहीं तो रूट में आ जाएगा। एक बटे नौ कर लो, पाई स्क्वायर आर की पावर फोर एच स्क्वायर। अब आप यहाँ पर रख दीजिए एक बटे नौ पाई स्क्वायर आर की पावर फोर एच स्क्वायर की जगह पर आप क्या लिख देंगे, L square minus R square, ठीक है। अब एल का वैल्यू ये वाला उठा करके यहाँ पे रखो, आप कैलकुलेट करिए, वी स्क्वायर बराबर में पाई स्क्वायर आर की पावर फोर अपान में नाइन इंटू में एल स्क्वायर को क्या हो जाएगा भैया, S minus pi R square का होल स्क्वायर अपान में पाई स्क्वायर आर स्क्वायर, भैया एल स्क्वायर था तो इसका स्क्वायर करके लिखा, और माइनस में आर स्क्वायर, ठीक है। इसको जरा आप कैलकुलेट करेंगे, जरा ध्यान से देखो, ये वाला पोर्शन इधर है, ठीक है। तो जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे, वी स्क्वायर को हम पी मान लेते हैं फिर, ठीक है, ये पी मान लेते हैं, बार बार वी स्क्वायर नहीं लिखेंगे। P P is equal to क्या बन जाएगा, पाई स्क्वायर आर की पावर फोर अपान में नाइन इंटू में इनका होल स्क्वायर जरा हम खोलें तो एस स्क्वायर माइनस में प्लस में पाई स्क्वायर आर की पावर फोर, ठीक है, और माइनस टू ए बी बनेगा तो माइनस का टू एस, ये एस है पच्चीस नहीं है, एस पाई आर स्क्वायर, ठीक है, और ये तिर्यक गुणा इधर होगी जाके तो माइनस का पाई स्क्वायर आर की पावर फोर अपान में बनेगा पाई स्क्वायर आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये वाली कहानी तो ख़त्म हो जाएगी भैया, आपके पास p बराबर में पाई स्क्वायर आर के पावर फोर। अब देखो यहाँ से आप काट भी सकते हो, pi square pi square R square power four से स्क्वायर काटोगे, एक आर स्क्वायर यहाँ पर बचेगा, आर स्क्वायर बाई नाइन और अंदर बचेगा एस स्क्वायर माइनस में two pi R square into में एस। आप एस कॉमन भी ले सकते हो, आपकी मर्जी है, आप ऐसे ही रखोगे। ये पी आ गया, अब इसका आप अवकलन करोगे, जरा ध्यान से देखो, आप इसका अवकलन करने जा रहे हो d P by d R, ठीक है, आर स्क्वायर फर्स्ट सेकंड आप लगा सकते हो, या फिर एक काम करते हैं इसको अंदर हम गुणा कर देते हैं फिर अवकलन करते हैं, ठीक है, प्रोडक्ट नहीं लगाना पड़ेगा। तो ये बन जाएगा R square S square upon में नाइन, और ये बन जाएगा भैया टू पाई आर की पावर फोर एस अपान में नाइन। अब आप इसका अवकलन करिए, D P by D R equal to क्या बनेगा भैया, आर स्क्वायर का टू आर हो जाएगा इंटू में एस स्क्वायर बटे नाइन और माइनस में यहाँ पर फोर आर क्यूब हो जाएगा आर आर की पावर फोर का, तो चार दूनी आठ पाई आर क्यूब हो जाएगा एस अपान में नाइन। ठीक है, इसको इक्वल टू आप जीरो रखेंगे। डबल डेरिवेटिव टेस्ट लेना है तो आप यहाँ पर डबल डेरिवेटिव भी ले सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि ये पॉजिटिव मतलब उच्चतम के लिए होगा निम्नतम के लिए। मैं ये नहीं कर रहा हूँ, आप वो चेक कर लेना अपने आप। ठीक है, मैं यहाँ पर direct D P by D R को हम जीरो के इक्वल रखेंगे तो टू आर एस स्क्वायर अपान में नाइन माइनस में eight pi r cube s upon में नाइन इक्वल टू जीरो रखेंगे। जैसे आप दोनों पक्षों को उधर करेंगे, आर एस स्क्वायर अपान में नाइन बराबर में eight pi r cube s upon में नाइन, नाइन नाइन कैंसिल आउट हो जाएगा। एक काम आप यहाँ से कर सकते हो, कुछ भी कैंसिल आउट कर सकते हो। देखिएगा यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, आ, दो से आठ काटेंगे तो ये बनेगा आर एस स्क्वायर बराबर में four pi r cube, r cube s. यहाँ से आप क्या करोगे, एस से एस काट सकते हो, ठीक है, एक आर से एक आर भी काट सकते हो। तो यहाँ पर क्या बचेगा, एक एस बचेगा, यहाँ पर बचेगा फोर पाई आर स्क्वायर. तो एस का वैल्यू भैया फोर पाई आर स्क्वायर आया है। आप क्या कर सकते थे, d square P upon D R square निकाल लो, एस का वैल्यू वहां पर रख देना, आप चेक कर लेना कि उच्चतम के लिए है या निम्नतम के लिए है। मैं मान के चलता हूँ ये उच्चतम के लिए ही वैल्यू निकलेगा, क्योंकि एक ही वैल्यू होगा, दूसरा एस बराबर जीरो होगा जो हो नहीं सकता। ठीक है, तो एस पाई आर स्क्वायर निकल के आया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एल की जगह पर ये वैल्यू रखेंगे। तो जैसे ही आप एल की जगह पर ये वैल्यू रखेंगे तो एल बराबर में क्या बनेगा, जरा ध्यान से देखना, एल बराबर में क्या बनेगा, एस, एस है तो एस की जगह पे क्या रखोगे, फोर पाई आर स्क्वायर माइनस में पाई आर स्क्वायर अपान में पाई आर. ओके, यहाँ से आप क्या करोगे, एल बराबर में फोर पाई आर स्क्वायर से पाई आर स्क्वायर जाएगा तो क्या बचेगा आपके पास, केवल थ्री पाई आर स्क्वायर बचेगा अपान में पाई आर. यहाँ से पाई से पाई और आर से आर खत्म करोगे, एल बराबर में थ्री आर बचेगा भैया। एल बराबर में क्या बचा, थ्री आर. अब जब एल बराबर में थ्री आर बचा तो अब जरा ध्यान से देखना यार, ये हमारी आर है, ये हमारी एल है, तो हम अगर यहाँ से आर का वैल्यू निकालें साइन थीटा करके, ठीक है, ध्यान से देखना जरा, यहाँ से अगर मैं आर का वैल्यू निकालूं, साइन थीटा लगाता हूँ, साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण होगा, मतलब आर बटे एल होगा। अब यहाँ पर लिखिए साइन थीटा बराबर में आर की जगह पे क्या लिख सकते हो, आर की जगह पे आर रखो आप, एल की जगह पे क्या लिख सकते हो, थ्री आर. तो यहाँ से हम लिख दिए थ्री आर, आर से आर कैंसिल आउट, तो क्या बनेगा, sine theta equal to one by three, तो थीटा इक्वल टू आपका क्या आ जाएगा, साइन इनवर्स में वन बाई थ्री। और यही हमें सिद्ध करना था कि थीटा जो होगा वो साइन इनवर्स वन बाई थ्री होगा, ये हमने प्रूव कर दिया है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे और इस क्लास को ज़रूर दोबारा देख लीजिएगा, ठीक है। चलो इनको कर लीजिएगा। और अब बचे हैं जो आगे के क्वेश्चंस, ये बहुविकल्पीय क्वेश्चंस हैं यार, ये छोटे-छोटे क्वेश्चंस हैं, सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस। जब आप इतने बड़े क्वेश्चंस कर चुके हैं तो ये भी क्वेश्चंस आप कर ही लेंगे, तो मैं इनको अब नहीं बताऊंगा क्योंकि अदर, अदरवाइज़ video बहुत लंबी हो जाएगी, फिर दिक्कत होगी आप लोगों को। आज की क्लास में बस इतना ही रखते हैं और ये क्वेश्चंस मैं मान के चलता हूं कि आप लोग कर लेंगे। अब मैं आगे हम पढ़ने वाले हैं भैया इंटीग्रेशन, ठीक है। इंटीग्रेशन अगली वाली क्लास से शुरू हो जाएगा। आप लोग सभी लोग आइए, अच्छे से तैयारी करिए और अपने दोस्तों को भी लाइए। वीडियो अगर पसंद आया तो भैया लाइक करिएगा और आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चंस आप अच्छे से ज़रूर तैयार कर लीजिएगा क्योंकि ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होंगे बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है। फिर मिलते हैं अगली क्लास में इंटीग्रेशन के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, अपनी पढ़ाई करते रहिए।